सगीमा ने दो बच्चों की गर्दन काटी एक की मौत एक गंबी रूप से घायल मुरदबत के ठाना कटगर छेतर में एक कल्योगी मादवारा अपने दो छोटे बच्चों की गर्दन चाकू से काटने की घटना से इलाके में हड़कम मच गया है इस घटना में चार साल के बच्चे की तो मौके पर ही मौत हो गई जबकि एक गंबी रूप से घायल है जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है अपने इस समहिला ने अपने दोनों बच्चों पर चाकूों से हमला करने के बाद खुदको भी मारने की कोशिश की सूचनपर पुलिस ने मा और उसके एक बेटे को इलाज के लिए अस्पताल में भरती करने के बाद ठाना कटगर में मुकदमा दच करते हुए अग्रीम कारेवाई शुरू कर दी है कोई बात ना भाई कुछ दिमाग तो सही है इसका और दिमाग बिर्कुल इती लच्छ मी बहुए कि हम तो कभू आदी बात सुनी ना हमने आदी बात कई बास है अच्छा बच्चो के नाम किया उनके प्रीति नाम यह जो बच्चा एक्सपार हुआ यह क्या है लड़का काये दोनों लड़कों की गर्दन काड़ यह को तो लेगाई यह क्या नाम है बच्चों एक को नक्ष है अच्छा उनकी माता जी उनका नाम क्या है अच्छा सुबह कैसे मानों करें प्रीति को दूस्त ला रही थी है अपंपलवा मेरी व्यान लग गई चब चिका उन्सा ब ऐसे हौँ मेरी आवोर यह कई तरहएं करेने मेले अयोख शाखराएं क्लिभ्रय एसाथ खेलेश्ट छिखर वन्ता करें दूस्त मी नाश्रते गईति थी तो प्रभर देतियो तो मैं यह का ग्यान पधिए थयु पूस्त्यूस्त अपने अपने आपको और अन्ये पुत्र को बाँ देखा तांग अपने आपको और अन्ये पुत्र को गाहिल करने की सूचना प्राफ तकाल मौके पे पुलिस पहुची, जानकारी में आया है कि इस मजला ने अपने चार साल के फुट्रे के हज़्या कर दे, अपने आपको और अपने शाड़े च्छे साल के फुट्र को भी मानने का प्रयास किया जिसमें ये गाहिल हो गया, इन इसी के चलते इसने अपने छोटे फुट्रे के अज्जया कर दी, अपने और अन्य फुट्र को भी मानने का प्रयास किया, इन दोनों का ही इलाज अभी अस्पासाल भी चल रहा है, इसमें मुकदमा पंजिकृत किया जा रहा है, और भी अन्य कोई तत्य सामने आते हैं, तो कुषिया नुचा वे तकाने को री ठीक